नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ कंपनीज के अपडेट आपके सामने लेके आया हूँ और आज का जो कंपनी है, आज जितनी जो जो कंपनीज के बारे में डिस्कशन करूँगा बहुत इंपॉर्टेंस है, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट पाने के। तो सबसे पहले मैं डिस्कशन करने वाला हूँ एफएल इंडिया लिमिटेड के बारे में। आप सभी जानते हैं एफएल इंडिया लिमिटेड के बारे में कि ये जो कंपनी है वो देखा जाए तो एक आईटी सेक्टर से बिलोंग करते हैं। तो देखिए एफएल इंडिया जो कंपनी है इसका मार्केट कैप कितना है, तेरह हजार करोड़ के आसपास। कंपनी अराउंड अब बोल सकते हैं टोटली डेट फ्री है। कंपनी का आर ओ सी ई मतलब रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड बाकी तुलना से थोड़ा सा कम है, फिर भी अ, देखा जाए तो अच्छा खासा लेवल में है, क्योंकि ट्वेंटी परसेंट के ऊपर होना किसी भी कंपनी के लिए बेस्ट माना जाता है। तो कंपनीज की जो कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स है मैं आपके साथ शेयर करूँगा और कुछ टेक्निकली चार्ट पैटर्न भी आपको दिखाऊँगा जहाँ पे कंपनी एक हाई रिस्की जोन में है, कभी ना कभी शेयर के ऊपर गिरावट का माहौल देखने को मिल सकता है। तो आप देखेंगे तो तेरह हजार करोड़ का मार्केट कैप है, एक स्मॉल कैप टाइप कंपनी है, तो हाई रिस्की तो पहले से ही देखने को मिला। पी रेशियो भी कितना है, 53.9 है। इसका मतलब कंपनी का जो पी रेशियो है वो कंपनीज के P ratio industries P ratio के से भी कई गुना ज़्यादा है। Return of capital employed, return of equity तो ठीक ठाक है। कंपनी का एनुअली इनकम भी अच्छा खासा है, कर्जा एकदम ना के बराबर है। प्रोमोटर के पास होल्डिंग भी अराउंड सिक्सटी परसेंट के आसपास है। तो प्रोमोटर के जो होल्डिंग्स है वो पहले कितना था वो मैं आपको बता दूँ, 68% के आसपास था। वो थोड़ा सा स्टेक यहाँ पे कम किया और अभी फिलहाल के लिए 59.89% का होल्डिंग देखने को मिला। तो उसका फायदा किसने उठाया, ध्यान दीजिएगा। एफ I ने सात साढ़े सात परसेंट तक होल्ड करके रखे थे, आज साढ़े ग्यारह परसेंट तक होल्ड है। बीच में एफ I ने कितना साढ़े अठारह परसेंट से भी ज़्यादा होल्डिंग किए थे। और डी एस के बारे में बात करें तो साढ़े दस परसेंट के पास, ग्यारह परसेंट के पास होल्डिंग था, बीच में सात परसेंट तक लेके आ गए थे, छः परसेंट तक भी लेके आ गए थे। उसके बाद अभी फिलहाल के लिए इस क्वार्टर में, मतलब पिछले क्वार्टर के तुलना से इस बार कंपनी ने क्या किया, होल्डिंग को इंक्रीजिंग किया, और वो भी कितना अराउंड अराउंड आप बोल सकते हैं अच्छा खासा इंक्रीजिंग देखने को मिला। पब्लिक के बारे में बात करें तो तेरह परसेंट से पब्लिक सोलह परसेंट तक इंक्रीजिंग किया। तो अच्छी बात है, हर कोई इंस्टीट्यूशन इस कंपनी के ऊपर रहना चाहते हैं। क्यों रहना चाहते हैं मैं पहले बता दूं, कंपनी का बिजनेस मॉडल ही ऐसा है जो हर कोई रहेंगे, क्योंकि कंपनी के जो काम है आप देखेंगे तो कंपनी, आ, हम जो यूट्यूब में जो कोई वीडियो देखते हैं तो क्या होता है वहाँ पे बहुत सारे एड्स आते हैं। तो देखिए यहाँ पे देखिए एड्स का बिजनेस कंपनी करते हैं, मतलब जो एड्स डिज़ाइन है, एड्स का एड्स चलाना, तो इस तरीके से प्लेटफॉर्म के ऊपर कंपनी काम करते हैं। तो कंपनी देखा जाए तो जिस प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं वो फ्यूचरिस्टिक प्रोजेक्ट है, तो उस बेसिस में कंपनी काम कर रहा है। तो क्या इस इसी कंपनी के ऊपर निवेश करना चाहिए? देखिए मैं कुछ पॉइंट्स आपके साथ और भी शेयर करूँगा, जैसे कंपनी का रिजर्व। देखिए कंपनी का रिजर्व 2018 में कितना था, सिर्फ के सिर्फ 6 करोड़ के आसपास था, और आज वो बढ़ते बढ़ते कहाँ पे आ गया, 1400 करोड़ के आसपास। इसका मतलब जो रिजर्व है वो किस बेसिस में इंक्रीज हुआ आप देख सकते हैं। बोरिंग्स के बारे में बात करूँ तो कंपनी का जो कर्जा है वो भी उतना ज़्यादा कर्जा नहीं है, फिर भी पहले जो ज़्यादा कर्जा लिया गया था 150 करोड़ के आसपास, वो घटते घटते आज आ चुके हैं 106 करोड़ के आसपास। फिक्स एसेट के बारे में बात, बात करूँ तो फिक्स एसेट भी 27 करोड़ से बन चुके हैं साढ़े आठ सौ करोड़ के आसपास। तो हर डेटा यहाँ पे यही बता रहा है कि कंपनी कितना स्ट्रेंथ में है। मैं दूसरी पॉइंट आपके साथ शेयर करूँ, जो पॉइंट मुझे और भी अच्छा लगा वो है कंपनी का फिक्स एसेट परचेज। तो कंपनी इस बार सबसे ज़्यादा फिक्स एसेट परचेजिंग में पैसा लगाया और वो भी 92 करोड़ के आसपास। तो सारे पॉइंट्स पॉजिटिव साइंस देता है इस कंपनी के लिए। तो रही बात कंपनी की जो चार्ट पैटर्न, उसके बारे में डिस्कशन करूँ तो चार्ट पैटर्न मुझे थोड़ा सा रिक्सी जोन में देखने को मिला, क्योंकि मैं हायर साइड से कंपनी के लोअर साइड दिखा दूँ तो कंटिन्यूसली कंपनी के ऊपर जो सेल ऑफ देखने को मिला। अगर मैं टॉप लेवल से डाउन लेवल तक देखूँ तो जब तक गिरावट हुआ था अराउंड अराउंड 40% का क्रैश कंपनी ने दिखा चुके हैं। इस 40% क्रैश के बाद कभी ना कभी वो तो रिवर्सल कर ही सकते थे, कभी ना कभी वो तो रिवर्सल करेंगे ही। तो कंपनी ने देखिए यहाँ पे कुछ टाइम बिताया, कुछ टाइम यहाँ पे एक स्ट्रांगली एक देखा जाए तो एक रेजिस्टेंस फेस किए थे, उस रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट कुछ वॉल्यूम करने के बाद ही किए थे। और मैं आपको बोला था यहाँ पे जो ब्रेकआउट हुआ नेक्स्ट जो लेवल रहेगा वो लेवल रहेगा 1019 तक। तो 1019 क्यों था, क्योंकि ये जो रेंज था यहाँ पे जो एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था उसके बाद कंटिन्यूसली सेल ऑफ हुआ। ये, ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस के ऊपर जाकर ही देखिए पिछले दिनों में एक भारी भरकम रिवर्सल देखने को मिला, भारी भरकम प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला। तो अभी क्या करना है, अभी थोड़ा सा होल्ड करना है, क्योंकि इस रेंज में अगर थोड़ा सा वॉल्यूम क्रिएट करके ऊपर जाता है तो एक बड़ा रैली फिर से दिखेगा और नेक्स्ट लेवल जो रहेगा वो करीबन करीबन ग्यारह सौ रुपीज़ के आसपास। तो इंतजार करिएगा, अभी फिलहाल के लिए कोई भी एंट्री मत लीजिएगा, थोड़ा सा करेक्शन और भी हो सकता है, थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग और भी हो सकता है, तो थोड़ा सा इंतजार करिएगा। नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूंगा उसका नाम है इन इन इंद्रप्रस्था गैस लिमिटेड, जो एक्चुअली आईजीएल नाम से आप जानते हैं। तो आईजीएल के ऊपर, सॉरी मैं एफएल इंडिया के ऊपर एक चीज़ मैं दिखाना भूल गया, चलो मैं आपको दिखा देता हूँ, वापस आता हूँ। तो एक रिपोर्ट मैं आपके सामने लेके आया था, वो रिपोर्ट दिखाना बहुत ही जरूरी है क्योंकि AFFLE इंडिया का जो फ्यूचर विजन है वो यहाँ पे छुपे हुए हैं। आप ध्यान दीजिएगा, एक्विजिशन कंपनी ने एक्विजिशन दूसरे कंपनी को किया, AFFLE international private limited wholly owned by Singapore subsidiaries. तो सिंगापुर सब्सिडरीज कंपनीज को एफएल इंटरनेशनल लिमिटेड जो प्राइवेट लिमिटेड था उसको पूरा का पूरा एक्विजिशन किया, 100% ओनरशिप यहाँ पे लेके आए और वो भी यू एफ का। तो यू एफ जो एक कंपनी है यूएस यूएसए बेसिस, उस कंपनी को 100% ओनरशिप कंपनी ने ले लिया है। तो इसका मतलब पूरा का पूरा हिस्सेदारी उन्होंने खरीदारी कर चुके हैं। टोटल कंसिडरेशन यूएसडी 45 मिलियन देकर। तो कंपनी ने जो बड़ा डील है वो डील कर चुके हैं एक बड़े कंपनी के साथ जिसका नाम है यूएपी। तो इस कंपनी के साथ बिग डील करने के बाद कंपनी का ग्रोथ फ्यूचर में और भी बढ़ने वाले हैं। तो ये था अपडेट जो मैं मिस कर चुका था। तो अभी बारी बारी आते हैं इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड के बारे में। तो इसके ऊपर मैनेजमेंट ने एक बहुत बड़ा कमेंट्री दिया है, एक बहुत बड़ा अपडेट सामने लेके आया है, जो अपडेट मैं आपके साथ शेयर करूंगा। क्योंकि इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड के बारे में पिछले दिन में एक वीडियो बना के आपको दिया था, तभी बताया था कि इस कंपनी का जो स्ट्रेंथ है वो कंटिन्यूसली स्ट्रांग होता जा रहा है, क्योंकि एनुअली इनकम भी अच्छा खासा है, कर्जे एकदम ना के बराबर है, डेट फ्री कंपनी है। कंपनी का return of equity, return of capital employed भी अच्छा खासा रेंज में देखने को मिला, 27% के ऊपर है, मतलब बेस्ट लेवल में है। हमेशा 20% के ऊपर हो तो बेस्ट लेवल माना जाता है। तो रही बात कंपनीज के जो मैनेजमेंट ने जो बात कहा है वो मैं सबसे पहले आपको देखिए, जब कोई क्वार्टर खत्म होता है, जब कोई ईयर खत्म होता है, तो बहुत सारे क्वेश्चंस जितने बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशन और इन्वेस्टर इन्वेस्ट करके रखे हैं वो मैनेजमेंट को डायरेक्टली क्वेश्चन कर सकते हैं। तो इस बार क्वेश्चन किसने किया? इस बार क्वेश्चन किया राजेश, आ, मतलब राजेश जी ने। और राजेश जी एक बड़े कंपनीज के इन्वेस्टर है। तो उन्होंने क्वेश्चन क्या किया वो सबसे पहले बता दूं। उन्होंने कहा है कि आपका जो सीएनजी का बिजनेस है वो किस तरीके से ग्रोथ हो रहा है। तो कंपनी के मैनेजमेंट ने उसके जवाब के हिसाब से उन्होंने ये बताया कि our total business volume approximately 20% of our total CNG volume. तो सीएनजी वॉल्यूम में सबसे ज़्यादा सीएनजी के ऊपर 20% के आसपास कंपनी अप्रोक्सीमेटली बिजनेस कर रहा है। Which if you take it around it will be 1.2 million cubic, यहाँ पे देखिए मीटर पर डे। तो कंपनी कितनी बड़ा कैपेसिटी को इंक्रीज कर चुका है आप देख सकते हैं, 1.2 million cubic metres per day company total यहाँ पे सीएनजी को यहाँ पे पर डे यहाँ पे क्या कर रहा है, प्रोडक्शन कर रहा है। तो कंपनी का टेन परसेंट का डीटीसी जो है वो साथ ही साथ which where EV there actually EV जो बिजनेस है उस बिजनेस में भी कंपनी एंटर हो रहा है। और आप देखेंगे तो कंपनी ये भी बता रहा है कि कंपनी नेक्स्ट कुछ ईयर्स में ईवी बिजनेस के ऊपर एंटर हो जाएगा। तो मैनेजमेंट में ये भी कहा है कि addition to this long haul business, यहाँ पे देखिए उत्तराखंड स्टेट रोड ट्रांसपोर्टेशन, तो कंपनी क्या बता रहा है कि 200 सीएनजी बसेस कंपनी यहाँ पे उत्तराखंड में बस चल रहा है 200 सीएनजी से भी ज़्यादा। तो सीएनजी को जो मतलब सप्लाई दे रहा है वो कौन दे रहा है, वो दे रहा है आईजीएल। तो इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड वो दे रहा है, वो ही मैनेजमेंट का कहना है कि आप ये बात देखिए मुझे पॉजिटिव भी लगा नेगेटिव भी लगा, क्योंकि देखिए आज आज आईजीएल इसके ऊपर काम कर रहा है तो कल दूसरे कंपनी भी एंटर हो सकते हैं। अगर देखेंगे कि 200 बसेस से भी ज़्यादा बसेस हो गया तो वहाँ पे एक मार्केट बन सकता है, तो दूसरे कंपनी भी एंटर हो जाएगा। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो फिर भी मैनेजमेंट ये भी कहा है दिल्ली, देहरादून, साथ ही साथ दिल्ली के बहुत सारे जगह पे 100 से भी ज़्यादा कंपनी यहाँ पे प्लान कर चुके हैं कि इस तरीके से जो सीएनजी का जो आ, मतलब गैस डिस्ट्रीब्यूशन जो पंप्स है वो यहाँ पे आ, बनाने वाला है। तो मैनेजमेंट का जो कमेंट्री है मुझे बहुत शानदार लगा, तो इसके लिए थोड़ा सा ग्रोथ तो हो। तो इसके लिए मैं आपको पहले भी मेंशन किया था कि यहाँ पे जो एक ट्रेड बन रहा था कंटिन्यूसली एक रेंज में कंपनी फंसे हुए थे, उस रेंज को ब्रेकआउट किया और उसके बाद देखिए एक बड़ा रैली दिखा है और मैं आपको लेवल भी बताया था 511 लेवल तक वो जाएगा, उसी लेवल को टच करके फिर से देखिए रिवर्सल कर रहा है। तो मेरे हिसाब से कंपनी का जो रिवर्सल है वो फिर से वही लेवल तक आएगा जिस लेवल पहले उसका रेजिस्टेंस था, अभी बनेगा उस उसका सपोर्ट, तो वो सपोर्ट को रिटेस्ट करेगा, फिर से वो वापस जा सकता है। तो थोड़ा सा अभी इंतजार करिएगा, अभी फिलहाल के लिए कोई भी ट्रेड नहीं है क्योंकि इस रेंज बहुत स्ट्रॉन्ग रेंज था, उस रेंज तक जाने के बाद वो गिरावट तो होना ही चाहिए था, तो वो गिरावट हो चुके हैं, तो थोड़ा सा इंतजार करिएगा, कभी भी मौका मिले फिर से आपको मैं आपको वीडियो बना के जरूर शेयर करूँगा। और एक बात मैं कह दूं कि कंपनी के ऊपर अगर कंटिन्यूसली गिरावट हो तो इस रेंज को याद रखना, वो रेंज का कौन सा है, थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़। अगर थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ को टच करे तो फिर से एक बड़ा रैली दिखेगा और आपको टारगेट मिल सकता है फोर हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ तक। इसका मतलब कंपनी का जो टारगेट रहेगा तो अराउंड अराउंड आप ट्वेंटी ट्वेंटी फोर परसेंट से भी ज़्यादा टारगेट रहेगा। आप कहेंगे सर इस तरीके से टारगेट कहाँ से आया? देखिए यहाँ पे देखिए कंटिन्यूसली कंपनी ने क्या किया, बाइंग किया, कंटिन्यूसली बाइंग किया, तो इस रेंज जो है वो ऑपरेटर ने ऊपर लेके गया, तो कभी ना कभी इसी रेंज में फिर से टच करेगा तो फिर से ऑपरेटर बाइंग करने के लिए स्टार्ट हो जाएगा। तो इस, इस जो स्ट्रैटेजी है इसको बोला जाता है वी ट्वेंटी स्ट्रैटेजीज, जो मेरे सर ने सिखाया वो मैं आपको सिखा रहा हूँ, क्योंकि इस स्ट्रैटेजीज को मैं फॉलो करके अच्छा खासा मुझे फ़ायदा भी मिलता है। तो अच्छा खासा और एक्यूरेसी बहुत हाई मतलब प्रोबेबिलिटी एक्यूरेसी है। देखिए मैं आपको सिखाने के लिए सारे डिटेल्स दिखा रहा हूँ, ऐसे नहीं कि मैं आपको रिकमेंडेशन कर रहा हूँ, कल जाके आप भी ट्रेड ले, ले लीजिएगा। आप स्टडी करिए, बैक टेस्टिंग करिए, तभी आपको पता चलेगा कि इस तरीके से वी ट्वेंटी जो स्ट्रैटेजीज है वो बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से काम करता है। तो ये पूरा क्रेडिट मैं सर को दूंगा, मेरे सर को। तो आप भी इस तरीके से स्ट्रैटेजी सीखना चाहते हैं तो मेरे साथ जुड़े रहिएगा। तो नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूंगा उसका नाम है ब्लू स्टार। तो ब्लू स्टार के बारे में बात करूँ तो इस कंपनी का जो स्ट्रेंथ है बहुत स्ट्रॉन्ग है। कंपनी कंटिन्यूसली यहाँ पे ग्रोथ मेंटेन किया, कंटिन्यूसली अच्छा खासा परफॉर्मेंस भी किया, तो क्वार्टरली अच्छा खासा रिजल्ट भी किया। तो इस सारे कारण की वजह से कंपनी यहाँ पे एक बिग अनाउंसमेंट भी किया। वो अनाउंसमेंट क्या है, कंपनी बोनस देने वाले हैं बीस तारीख को, और जून मंथ में बीस तारीख को बोनस देने वाले हैं, और वो भी कितना, वन इस टू वन का, मतलब आपके पास सौ शेयर है तो उसके अगेंस्ट में आपको सौ शेयर मिल जाएगा। तो इस तरीके से कंपनी इसके ऊपर फोकस रखिएगा बोनस पाने के लिए। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, दूसरों के दोस्तों के साथ शेयर भी करना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।